सो दोस्तों आज हम अपने डेस्कटॉप का लुक चेंज करने वाले हैं और दोस्तों जो फाइनल रिजल्ट रहेगा वो कुछ इस तरह का रहेगा जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। सो, दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि कैसे आप अपने डेस्कटॉप को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। सबसे पहले डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से जाकर आप इस वेबसाइट पे आ जाइए और यहाँ से आप इस वीडियो को डाउनलोड कर लीजिए। ये वीडियो हम अपने कंप्यूटर के लिए डाउनलोड करेंगे, इसलिए हम लाइव वॉलपेपर फॉर डेस्कटॉप पे क्लिक करके इसे डाउनलोड कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको इस वीडियो को एज ए वॉलपेपर सेट करने के लिए एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है Lively Wallpaper. डाउनलोड वाले सेक्शन में आके हम इसकी इंस्टॉलर फाइल को डाउनलोड कर लेंगे। अब दोस्तों ये फाइल डाउनलोड हो चुकी है। अब हम इसे इंस्टॉल करते हैं। इंग्लिश लैंग्वेज के साथ हम इसे नेक्स्ट करेंगे, टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके नेक्स्ट करेंगे और इसके बाद हम इंस्टॉलेशन की प्रोसेस को स्टार्ट करेंगे। अब गाइस यहाँ पे ये एप्लीकेशन इंस्टॉल हो रही है। सो, दोस्तों फाइनली ये एप्लीकेशन इंस्टॉल हो चुकी है और अब हमने इसे लॉन्च कर दिया है। अब दोस्तों हमें यहाँ पे ऐड वॉलपेपर वाले सेक्शन में आके चूज़ फाइल को सिलेक्ट करना है और यहाँ से हमें उस वीडियो को ब्राउज़ कर लेना है। अब दोस्तों आप सिंपली ओके कीजिए और ये video as a wallpaper set हो जाएगी। अब दोस्तों आप बैकग्राउंड में देख रहे होंगे ये video as a wallpaper set हो चुकी है। अब इसके बाद दोस्तों हम एक rainmeter स्किन को अप्लाई करेंगे, जिसके लिए हम सबसे पहले rainmeter सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लेंगे। दोस्तों हम rainmeter सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करेंगे ताकि हम naruto theme को अप्लाई कर पाएँ। rainmeter सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो जाने के बाद दोस्तों ये naruto theme folder आपको मिल जाएगा। इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दूंगा। इसे भी हम डाउनलोड कर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको एक और सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है विनस्टेप नेक्सस। हम नीचे स्क्रॉल करेंगे और इसका फ्री वर्जन डाउनलोड कर लेंगे। अगर आप इसका पेड वर्जन यूज़ करेंगे तो ये सेवेंटी डॉलर में आता है, इसलिए हम इसका फ्री वर्जन यूज़ करेंगे। डाउनलोड वाले सेक्शन में आएंगे और जो नेक्सस सॉफ्टवेयर हमने डाउनलोड किया है हम उसे रन करेंगे। सिंपली हम नेक्सस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों हम जो naruto की थीम है उसके फोल्डर को एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। एक्सट्रैक्शन की प्रोसेस होने के बाद दोस्तों इस थीम के फोल्डर के अंदर आपको एक फोल्डर दिखाई देगा। आप इस फोल्डर को कॉपी कर लीजिए, सी ड्राइव में आइए और यहाँ पे आके इसे पेस्ट कर दीजिए। इसके बाद दोस्तों हम नेक्सस सॉफ्टवेयर को ओपन करते हैं। नेक्सस सॉफ्टवेयर को ओपन करते ही आपको ऊपर नेक्सस का डॉक दिखाई दे जाएगा। फिलहाल हम नेक्सस में आकर एडवांस ऑप्शन में आएंगे और यहाँ से रीस्टोर वाला ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद दोस्तों जो हमने naruto की थीम अप्लाई की थी आप उस फोल्डर में आ जाइए और यहाँ पे आपको डब्ल्यू एस बैकअप करके एक फ़ाइल मिल जाएगी, आप उसे अप्लाई कर दीजिए। इसके बाद जैसे ही आप ओके करेंगे तो आप नीचे इस डॉक को देख पाएंगे, ये पूरी तरीके से चेंज हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों हम rainmeter सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर लेंगे। rainmeter सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होने के बाद दोस्तों हो सकता है कुछ डिफ़ॉल्ट स्किन्स लोड हो जाएं, तो आप उन पर राइट क्लिक करके उन्हें अनलोड कर लीजिए। इसके बाद दोस्तों हम naruto theme वाले फोल्डर में चलते हैं और ये जो naruto की स्किन है हम इसे लोड करते हैं। आप डबल क्लिक करेंगे तो आपको इंस्टॉलेशन का ऑप्शन आ जाएगा और आप उसे इंस्टॉल कर लीजिए। इसके बाद दोस्तों हम डेस्कटॉप के जो आइकॉन्स हैं उन्हें हाइड कर देते हैं। राइट क्लिक करेंगे, व्यू वाले ऑप्शन में जाएंगे और शो डेस्कटॉप आइकॉन पे से टिक हटा देंगे। इसके बाद हम इस स्किन को अनलोड करते हैं और ये जो ट्यूसडे लिखा है हम इसे मिडिल में अलाइन कर देते हैं। इसके बाद दोस्तों हम सिस्टम ट्रे में जाकर rainmeter को ओपन करेंगे और जो naruto की स्किन है हम उनमें से वेजेट्स को लोड करेंगे। जैसे मैं डॉग वाला वेजेट्स लोड कर लेता हूँ यहाँ पर, वैसे ही आप अपनी कस्टमाइजेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पे स्किन्स को लोड कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों हम राइट क्लिक करते हैं और टास्क बार सेटिंग में आते हैं। टास्क बार सेटिंग में आने के बाद दोस्तों हम यहाँ से बॉटम में से इसको हटाकर टॉप पर कर देते हैं, जिससे हमारा जो टास्क बार है अब बॉटम से स्विच होकर टॉप पर चला जाएगा। और साथ ही साथ दोस्तों हम यहाँ पे ऑटोमेटिकली हाइड टास्क बार वाले फीचर को भी इनेबल कर देंगे ताकि टास्क बार ऑटो हाइड हो जाए जब तक हम उस पर माउस लेकर ना आए। सो, दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को Subscribe कीजिए। Thanks for watching.